अगर आप एक C S C V L E हैं और Ayushman card को डाउनलोड करना चाहते हैं, जिनका भी आप Ayushman card अप्लाई किए हैं उसका अप्रूव भी हो गया है पर वो डाउनलोड नहीं हो पा रहा है रेफरेंस नंबर से। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि बिना रेफरेंस नंबर के Ayushman card को कैसे डाउनलोड करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। patartech के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप बिना रेफरेंस नंबर के Ayushman card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे आप लॉगिन करते हैं अपने गूगल क्रोम में, वैसे ही आप अपने लॉगिन कर लीजिए आयुष्मान पोर्टल पे, जिस पे आपका Setu dot P M G Y dot G O V dot in है। उसके बाद देखिए लेफ़्ट साइड के आपका स्क्रीन में आप इस तरह का पोर्टल में आप लेफ़्ट साइड के स्क्रीन में देखिएगा, यहाँ पे डाउनलोड एंड डिलीवरी ऑप्शन मिलेगा आपको। चौथा नंबर में है डाउनलोड एंड डिलीवरी। इस पर क्लिक करने के बाद आपको पहला ऑप्शन डाउनलोड Ayushman card, ये आपको ऑप्शन नज़र आ जाएगा। जैसे आप ये ऑप्शन नजर आएगा, इस तरह का कुछ डैशबोर्ड नज़र आएगा। तो सबसे पहले आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो जैसे मैं यहाँ पे झारखंड से बिलोंग करता हूँ, मुझे एक कैंडिडेट का डाउनलोड करना है जो झारखंड से है, तो मैं यहाँ झारखंड स्टेट को सेलेक्ट कर लूँगा। तो थोड़ा सा वेट करिएगा। तो झारखंड स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ I have आधार पर क्लिक करिएगा। उसके बाद आप किससे डाउनलोड करना चाहते हैं उसका आधार, O T P, fingerprint, iris या फेस, तो जो भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल हो आपके सेंटर पे आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद थोड़ा सा वेट करिएगा, आपका फिंगरप्रिंट जो है वो डिटेक्ट करेगा कौन सा फिंगरप्रिंट है, उससे पहले लेकिन आप लगा के रखिएगा अपना इस फिंगरप्रिंट को। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे में, सॉरी, इसके बाद आप अपना आधार नंबर को यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा, जो भी आपका आधार नंबर है। तो चलिए मैं आधार नंबर को एंटर कर लेता हूँ और थोड़ा सा इसको मैं हाइड कर देता हूँ, सेंसिटिव चीज़ है। उसके बाद यहाँ देखिए नीचे में लिखा स्कैन योर फिंगर, इस पर आप क्लिक करिएगा। जैसे आप क्लिक करिएगा आपका फिंगरप्रिंट का लाइट जलेगा, आप कैंडिडेट का फिंगरप्रिंट को वहाँ पर आप डाल रख लीजिएगा। रखने के बाद फिर आप यहाँ पे वेरीफाई कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे कैप्चर कर लेता हूँ और ये कैप्चर थोड़ा सा बायोमेट्रिक्स का जो है मैच नहीं हुआ, तो मैं फिर से एक बार इनका फिंगरप्रिंट को ले लेता हूँ। तो दोबारा मैं यहाँ स्कैन योर फिंगर पर क्लिक करता हूँ। तो एक बार मैं दोबारा यहाँ फिंगरप्रिंट स्कैन योर फिंगर पे क्लिक किया हूँ और थोड़ा सा वेट करिएगा। और वेट करने के बाद सही से अगर कैप्चर हो जाता है तो इस तरह का ग्रीन टिक आपका आ जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिएगा ग्रीन टिक आ गया है। चलिए यहाँ पे वेरीफाई में मैं क्लिक कर लेता हूँ। वेरीफाई में क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करिएगा, ठीक है। और थोड़ा वेट करने के बाद मैं चलिए मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। वेट करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करिएगा, नीचे में देखिए स्क्रॉल करिएगा आप स्क्रीन को, तो आपका नीचे में यहाँ देखिएगा यहाँ डाउनलोड ऑप्शन है। इस डाउनलोड ऑप्शन में आपको क्लिक कीजिएगा, आपका डाउनलोड हो जाएगा। बस थोड़ा सा वेट करिएगा, कुछ टाइम लगता है इसको डाउनलोड होने में, क्योंकि ऐसे भी अभी सर्वर का प्रॉब्लम चल रहा है। तो बस आपको यहाँ डाउनलोड करिएगा तो आपका डाउनलोड हो जाएगा।
लगभग एक से दो मिनट लगेगा इस समय इसको वेरीफाई होने में। और देखिए ये डाउनलोड हो गया। चलिए देखिए यहाँ पे आपको ये देखिए ये दो ठो मैंने डाउनलोड किया अभी, तो मैं आपको इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो लगभग इसमें दो मिनट तक का समय लगता है डाउनलोड होने में। तो पैनिक नहीं होना है, आपको आराम से धीरे से वर्क करना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है। तो देखिए ये दो ठो मेरा डाउनलोड हुआ है अभी, मैंने अभी दो ठो डाउनलोड किया हूँ। तो मैं एक ओपन करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये मैं अप्लाई किया था और उसका अप्रूव भी हो गया था, reference number से काफ़ी दिनों से मैं डाउनलोड कर रहा था, डाउनलोड नहीं हो रहा था। तो ये डाउनलोड करने का एक बेस्ट ऑप्शन है कि आप किसी भी कैंडिडेट का आधार का किसी भी स्टेट का डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा वीडियो पर कमेंट कीजिए, वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए ये आपका बिना reference number के Ayushman card download हो गया। तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका समय शुभ हो।